So very beautiful good morning to all. मैं अंशुल धारीवाल आज आपका हमारे channel dadhich group of education में आपका फिर से स्वागत करती हूँ। और आज का जो हमारा टॉपिक है that is isodiaphers. आज आपको प्रॉपर डिटेल में जानने को मिलेगा कि isodiaphers क्या होते हैं। आज मैं आपको यहाँ से डेफिनेशन के साथ साथ आपको यहाँ से एग्जांपल्स के वेरिएशंस के अकॉर्डिंग आपको प्रॉपर डिटेल में बताऊंगी कि isodiaphers क्या होते हैं। तो आइए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं what is isodiaphers. सबसे पहले कोई भी टॉपिक हो उससे उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि वो चीज है क्या। तो isodiaphers क्या होते हैं? They are the atoms of different element. ऐसे एटम जो डिफरेंट एलिमेंट के हों, अलग अलग element, which have the same different of the number. जो उनका नंबर है वो क्या रहे, सेम रहे, न्यूट्रॉन भी और प्रोटॉन भी। उसी के अकॉर्डिंग जैसे कि देख नंबर ऑफ एन, एन क्या है, न्यूट्रॉन, मतलब नंबर ऑफ एन और नंबर ऑफ प्रोटॉन क्या है, डिफरेंस है। बोला है ना उसने डिफरेंट एलिमेंट, तो number of N minus number of proton that is equal to क्या रहे, वो क्या रहे, न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन क्या रहे आपका, सेम रहे। इस डेफिनेशन को मैंने आपको हिंदी में बताया कि जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है माइनस नंबर ऑफ प्रोटॉन है वो दोनों इक्वल करके क्या रहे, सेम रहे। तो उसी के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ न्यूट्रॉन क्या होता है आपको पता ही है। अगर हमें number of neutron find out करने हैं तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन अगर हम फाइंड आउट करेंगे तो उसका फॉर्मूला होता है that is A minus Z. और हमें number of proton find out करने के लिए क्या होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन को हम किससे डिनोट करते हैं, जेड से डिनोट करते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे क्या करना है, इसका डिफरेंस निकालना है, तो that is minus Z. तो फॉर्मूला क्या हुआ, A minus Z minus Z. तो फॉर्मूला फाइनल क्या बना, ए माइनस टू जेड। क्यों बना, क्योंकि हमने क्या किया, इसको सेम किया, which have the same different of the number. तो मतलब जो डिफरेंट नंबर रहे वो क्या रहे हमारे, सेम रहे न्यूट्रॉन्स में और प्रोटॉन्स में। तो फॉर्मूला फाइनली क्या बना, that is A minus two Z, ये हमारा फॉर्मूला बना। उसी को हम क्या बोलते हैं, isodiaphers बोलते हैं। अब इसको हम एग्जाम्पल्स के थ्रू जानते हैं। जैसे कि ये बोरोन है, बोरोन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, फाइव होता है, और इसका जो एटॉमिक मास होता है वो होता है इलेवन। तो फॉर्मूले के according A minus two Z, तो ए कितना है यहाँ पे इलेवन है, minus two Z, two minus two कैसे आया आपको पता है, यहाँ टू आया और जेड यहाँ पे कितना है, फाइव है। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो that is eleven minus two five, तो eleven minus ten that is equal to one. कितना आया, वन आया। तो ये क्या आया हमारा, ये आया आइसोफर्स, ये क्या रहा, isodiaphers. तो ये कितना आया हमारा, वन आया। तो ऐसे ही हम कार्बन में देखेंगे तो कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स और इसका एटॉमिक मास कितना होता है, थर्टीन होता है। तो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे इसमें, तो फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद that is A minus two Z is equal to thirteen minus two into six. Thirteen कैसे आया यहाँ पे, थर्टीन आपको पता ही है, हमने यहाँ पे ए कितना लिया, थर्टीन लिया, टू हमने ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग था और जेड यहाँ पे एटॉमिक नंबर कितना है, सिक्स है। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो that is thirteen minus twelve that is equal to one. तो ये क्या आ रहे हैं हमारे, सेम आ रहे हैं।
इन अ डिफरेंट एलिमेंट में क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, isodiaphers बोलते हैं। अब एक, एक दो एग्जाम्पल और देख लेते हैं इसके। तो जैसे कि ये नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 7 होता है, और यहाँ का इसका एटॉमिक मास कितना है, 15। तो एटॉमिक नंबर मतलब एटॉमिक मास कितना लिया, 15, 2 इंटू 7, ये हमने फॉर्मूले के अकॉर्डिंग किया, तो that is 15 minus 14 is equal to 1। ये क्या है, सेकंड एग्जाम्पल है, तो ये क्या आया, 1। तो अब हम इसमें देखते हैं कंपेयर करके, दैट इज फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 9 और एटॉमिक मास कितना होता है, 19 होता है। तो उसी के अकॉर्डिंग ए माइनस टू जेड में हम क्या करेंगे, इसको अप्लाई करेंगे, तो 19 माइनस टू इंटू नाइन कितना आया, 1 आया। तो ये क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं फॉर अ डिफरेंट एलिमेंट। मैंने आपको बताया था ना कि अभी जो है वहां पे क्या है, different element which have the same different of the number of neutrons and proton. क्या आ रहे हैं ये डिफरेंट एलिमेंट के क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। तो ऐसे ही अगले एग्जाम्पल में देख लेते हैं, दैट इज पोटेशियम और दैट इज फॉस्फोरस। पोटेशियम का एटॉमिक नंबर होता है 19 और इसका एटॉमिक मास होता है 39। तो उसी के अकॉर्डिंग हम इसमें फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, that is A minus two Z, 39 minus two into nineteen. तो उसी के अकॉर्डिंग कितना हुआ, ये कितना आया, 1 आया। तो यहाँ पे भी फॉस्फोरस, फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर 15 होता है और इसका एटॉमिक मास होता है 31। तो A minus two Z 31 formula apply करेंगे, 31, 15 इंटू 2, 15 कैसे आए, 15 था, 2 यहाँ पे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग था, that is 31 minus 30 that is 1। तो ये क्या रहा हमारा isodiaphers रहा, क्योंकि क्वेश्चंस क्या होते हैं ऐसे ही जनरली पूछे जा सकते हैं कि हाउ मैनी, जैसे ये बोरोन है इसमें पूछ सकते हैं कि आप इसमें isodiaphers क्या किए बताइए कि टोटल isodiaphers कितने हैं या फिर क्या है, आपसे डेफिनेशन पूछ सकते हैं कि what is isodiaphers क्या होता है। तो आज आपको प्रॉपर यहाँ से क्या मिल गई, थ्योरी भी मिल गई और एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको समझा भी दिया। तो पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आपको लेक्चर बहुत पसंद आया होगा। Thank you.